प्रणाम। देखिए, पिछली वीडियो में मैंने मजाक में बोल दिया कि कोई भी आपकी प्रश्न हो राहु से रिलेटेड तो आप पूछ लीजिएगा। तो पहला तो मेरा मतलब था, देखिए पर्सनल प्रश्न मत पूछा करिए, जनरलाइज जो सबके काम आ सके, जिन पे मैं वीडियो बना सकूं, क्योंकि हर व्यक्ति की कुंडली अलग है और आपके किसी पर्सनल सवाल का जवाब देने के लिए मुझे पूरी कुंडली बनानी पड़ेगी, देखनी पड़ेगी, उसके बाद मैं नीचे कमेंट में लिख सकता हूँ कि क्या हो। ठीक है, हम यहाँ एक अवेयरनेस की बात कर रहे हैं, एक जनरल चीज़ की बात कर रहे हैं। तो बहुत से लोगों ने एक प्रश्न पूछा है, वो जनरलाइज प्रश्न है और वो सबके काम आएगा, वो मैं आपको बताता हूँ। तो उन्होंने पूछा कि जी ये SadhGuru की, ElonMusk की और मुकेश अंबानी जी की सिर्फ राहु की दशा मैटर करती है या फिर उनके जो राजयोग हैं कुंडली में वो मैटर करते हैं, बाकी ग्रह कहाँ बैठे हैं वो मैटर करते हैं और सब। आज मैं आपको, दिल तो टूटेगा लेकिन मैं आपको आज सत्य बताता हूँ। आप किसी रिक्शे वाले की कुंडली उठा लीजिए जो बेचारा ज़िंदगी भर रिक्शा चलाता रहा है, या किसी मज़दूर की उठा लीजिए जिसने ज़िंदगी में कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें बेचारे ने नहीं देखी हैं, मेहनत मजदूरी करते ही ज़िंदगी बीती है, या किसी ऐसे व्यक्ति की जिसके जीवन बहुत ज़्यादा संघर्ष रहा हो, उसके भी आपको दो चार राजयोग मिल जाएंगे। देखिए, यहाँ जो कुंडली आप लेके पैदा हो गए, वो एक बार पैदा हो गए कि गुरु यहाँ बैठा है, शनि यहाँ बैठा है, राहु यहाँ बैठा है, ये उच्च का है, ये नीच का है, ये मूल त्रिकोण का है, ये हो जा हो गया। अब आप मुझे खुद सोच के बताइए अपने दिमाग से कि एक आदमी, मान लीजिए Asaram Bapu जी हैं, ठीक है, मैं किसी के बारे में गलत नहीं कहता, मैं सबकी रिस्पेक्ट करता हूँ, जिसने भी ज़िंदगी में कुछ अच्छा बड़ा किया है I respect that person, बाकी सब उनका अपना निजी मामला है। तो अगर मान लीजिए Asaram Bapu हैं, उन्होंने साढ़े चार सौ आश्रम बनाए, इतना राइस किया, वही कुंडली थी। उसके बाद जेल गए या बाकी जो भी कुछ हुआ, तब भी वही कुंडली थी। बदला क्या था? दशा। Subrata Roy सहारा, ठीक है, एक लम्ब्रेटा से सफ़र शुरू करके एम्बे वाली जैसी जगह बनाई, सहारा ग्रुप बनाया, उसके बाद तो Vijay Mallya कहाँ से कहाँ तक और फिर कहाँ से कहाँ तक। तो क्या राजयोग ख़त्म हो गया था? क्या उच्च का शनि नीच का हो गया था थोड़े टाइम बाद? क्या बहुत अच्छा राहु बाद में ख़राब हो गया था? ऐसा नहीं होता। ध्यान से ज्योतिष को समझिए। अच्छी से अच्छी कुंडली प्रधानमंत्री की भी कई ऐसी होती है कि प्रधानमंत्री और उसके बाद अगले साल जेल। ये सारा खेल जो है दशा और गोचर का है। वक्त अच्छा बुरा होता है, समय अच्छा बुरा होता है। कुंडली में बेसिक आपकी पोटेंशियल पता चल गई, ठीक है, कि आप ये बनने के लिए पैदा हुए हैं, ये आपकी अच्छाइयाँ, ये आपकी बुराइयाँ। तो ये विजन देना ज्योतिषी का काम था कि इस व्यक्ति को किस काम में जाना चाहिए, ये किस में अच्छा निकलेगा, किन चीज़ों से बचना चाहिए, वो है।
अच्छा या बुरा वक्त होता है और वक्त देखा जाता है दशा, अंतर्दशा, महादशा और ऊपर जो गोचर चल रहा है जिसको हम कहते हैं साढ़े सात ही आ गई या गुरु बारहवां हो गया, तो हर व्यक्ति का चाहे कितने ही राजयोग हों, राइट, अगर वक्त खराब चलेगा तो राजा को भी रंक बनाएगा, या अच्छा चलेगा तो रंक को राजा। दशा और गोचर, ये दो चीज़ें, गोचर मतलब जो आसमान में ग्रह चल रहे हैं आपकी राशि से, लग्न से, और दशा मतलब जो हम लेके पैदा होते हैं, 120 वर्ष की होती है, लेकिन अब कोई 120 वर्ष जीता नहीं है, तो हम बेसिकली वो देखते हैं। तो आप कोई भी बच्चा पैदा होता है, वैसे भी पुरानी पत्नियां मेरे पास आती हैं, मैं देखता हूँ, अरे साहब ये राजा बन जाएगा, ये ऐसे ऐसे ऐसे, दशा, और उसी के हिसाब से आपको बदलना है, उसी के हिसाब से आपको चलना है, जिससे आप इस ज्ञान का मैक्सिमम फ़ायदा ले सकें। ठीक है, यहाँ दशा को आप ऐसे समझ लीजिए कि मान लीजिए आप पे राहु की दशा है या शनि की दशा है, तो शनि इस वक्त आपकी ज़िंदगी के मेन ड्राइवर हैं, बाकी ग्रह जो हैं वो पीछे सवारियों की तरह हैं। जब शनि से उसके मित्र ग्रह बात करेंगे, शनि थोड़ी अच्छी गाड़ी चलाएंगे। जब शनि जी के साथ शत्रु ग्रह चलेंगे तो शनि जी थोड़ा सा नीचे उतारेंगे गाड़ी को, लेकिन मेन चला कौन रहा है? शनि। तो ऐसे ऐसा नहीं है कि राहु की दशा में जो मैंने बताया आपको SadhGuru का, ElonMusk का या जिसका भी, मुकेश अंबानी जी का, कि सारा अच्छा गया, दो ओवर ख़राब भी गए होंगे, लेकिन ऑल टुगेदर तो मैच जीते, राइट। जब राहु के साथ चंद्र चले होंगे या सूर्य में भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ होगा, बट आप ये देखिए कि किसी भी मैच में दो ओवर ख़राब भी जाते हैं, अच्छे भी जाते हैं, लेकिन हम तो मैच का अंत देखते हैं कि जीते या हारे, कप तो उस बेस पे होता है, चैंपियन तो उस बेस पे होता है, राइट। सो मेन जो आपकी ज़िंदगी ग्रह इस वक्त ड्राइव कर रहे हैं, आप वो देखेंगे कि वो कहाँ बैठे हैं। मान लीजिए मेरा किसी का भी राजयोग सूर्य से आता है और उसके जीवन में कभी सूर्य की महादशा आएगी नहीं, राइट। मान लीजिए वो सौ साल के बाद आनी थी, तो इतनी तो उसकी उम्र ही नहीं हुई, तो फिर क्या करेगा राजयोग? तो ये दिल बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है, खुश करने के लिए व्यक्तियों को, अरे आपका रोचक योग, अरे आपका ये योग, अरे आपका वो योग। भाई अभी जो मेरी समस्या चल रही है, जो मेरे जीवन में गाइडेंस नहीं है, विजन नहीं है, और जो दशा चल रही है उसके हिसाब से मैं क्या काम करूं, क्या मोडस ऑपरेंडी रहे, क्या जीवन में परहेज करूं, क्या बदलाव करूं, वो देखना है। तो याद रखिए, महान से महान कुंडलियों को, अवतारों की भी जेल यात्रा करनी पड़ी, बदनामी सहनी पड़ी, दुख सहने पड़े, और उन्हीं को भगवान की तरह पूजा भी गया, उन्होंने राजपाट भी देखा, उन्होंने बहुत अच्छा वक्त भी देखा। लगन चार्ट वही था, मून चार्ट वही था, सारे राजयोग वही थे, सारे योग वही थे, बदला क्या था? दशा।
महादशा, अंतरदशा, बदला क्या था, ऊपर गोचर। तो आप पर वक्त क्या चल रहा है उस पर ज़्यादा गौर फरमाइए, बजाय कि आपके राजयोग कितने। इसीलिए मैं दशाओं पे ज़्यादा जोर देता हूँ, जो प्रेजेंट में चल रहा होता है उस पर जोर देता हूँ। तो अगर कोई व्यक्ति 18 साल की राहु की महादशा में गुमनामी के अंधेरे से एक सेलिब्रिटी बन जाता है और लाखों लोग उसके दीवाने होते हैं, अरबों की वो जायदाद बनाता है, नेम फेम पावर सब मिलता है, राइट। देखिए पूर्ण ज़िंदगी तो अवतारों को भी नहीं मिली है, जिनको आप माथा टेकते हैं उनकी ज़िंदगी आप नहीं लेना चाहेंगे कभी भी, राइट, किसी भी धर्म के हों कि नहीं भाई साहब आशीर्वाद देना, लेकिन आपने जितने कष्ट सहे मैं नहीं चाहता कि भाई मैं वो ज़िंदगी लूँ। तो कष्ट उनको भी आएंगे, लेकिन हम ऑल टुगेदर देखते हैं कि ये 19 साल की शनि की महादशा में व्यक्ति कहाँ से कहाँ आया है या कहाँ से कहाँ आया, राइट। तो इसलिए हमेशा याद रखिए, जो ग्रह चल रहा होगा जिस पर, जो गोचर चल रहा होगा जिस पर, वो मैटर करता है। चाहे कुंडली कितनी भी बलवान हो, बादल सूर्य के आगे आ ही जाते हैं, मौसम बदलते हैं, तो वो मौसम अभी जो चल रहा है वो इम्पोर्टेंट है। उसी के हिसाब से चेंज करना है, उसी के हिसाब से उपाय करने हैं, उसी के हिसाब से गाइडेंस होगी, उसी के हिसाब से आप जीवन का विजन बनाएंगे। I hope I am clear. फिर भी अगर कुछ ना हो दे और पूछ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपकी, मैं चाहता हूँ कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो, आपको समझ आए कि ज्योतिष का हमें मैक्सिमम ज़िंदगी में लाभ कैसे लेना है। ये कोई बात नहीं है कि हाँ पंडित जी ने बताया था तेरा एक्सीडेंट हो गया, मेरा हो गया होगा, मेरा हो गया, वो बहुत महान पंडित जी हैं, ये देखो मेरा हाथ टूट गया। गलत। आपको दिशा देना, ज्योति शास्त्र, ज्योति मतलब क्या होती है, लैंप की ज्योति है, दिशा दिखाने वाला शास्त्र, ज्योतिष, ईश और ज्योति, ज्योतिष। तो इसलिए विजन बनाइए, किसी अच्छे ज्योतिषी से डायरेक्शंस लीजिए, दशाएं समझिए आने वाली, उस हिसाब से ज़िंदगी अपनी चलाइए, ना कि कौन सा राजयोग है, कौन सा काल सर्प योग है, कौन सा ये योग है, वो मत करिए। पहले विजन, पहले डेप्थ, पहले ग्रेविटी, फिर ये टोने टोटके वगैरह आप करते रहिए। ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आशीर्वाद।